वेलकम तो अलो फियो इन सन्वार फिजिक्स क्लासे इन टुदेज लेक्चर आप क्लास 11 चेप्टर यूनिट्स और मिजरमेंट वेल कंतीन्यू अबाउट सब्लेवेन्टरी यून टो प्रिवेस लेक्चर में मैंने आपको फंडमेंटल यूनिट्स और सप्लेमेंटरी यूनिट्स के बाताया था तो जो दो मैं तो सब्लिवेन्टरी यूनिट मैंने आपको बता तो वन रेडियन की डेफिनिशन देखेंगे और एक वन इस्टे रेडियन की डेफिनिशन देखेंगे तो इसको आप मैं रख कर दे रहा हूं तो हमें वन रेडियन प्लेइन एंगल कितना होगा वन इस्टे रेडियन कितना होगा इसे देखना है तो सबसे पहले मैंने आपको प्रिवेस लक्च्शर में बताया था आपको याद रखना है कि हमारा वन डिगरी इक्वर टू हुता है कितना है हम यह कहँए 180 दिग्री इक्वल टू पाई रेडियन तो यहां से वन डिग्री इक्वल टू पाई पाई रेडियन यहां से वन रेडियन कितना हो जाएगा 180 अपाई ओके डैन ऐसे ही वन डिगरी में होते हैं हमारे 60 मिनेट मिनेट के लिए डैस होगा और वन मिनेट में कितना होगा 60 सेकंड एक यह इंफॉर्मिशन आप नॉट कर लेंगे यह हमें नुमेरिकल्स मांगे जर्वत पड़ेगी इसकी ओके इसके बाद जो वन रेडियल मनेगा देखिए रेडियल क है ठीक है आर्क की यह यहां पर जो एंगल सबस्टेंड करेगा इसको हम बोलते हैं धी ठीटा या ठीटा डैट इज प्लेगेंगल तो जो हमारा प्लेन एंगल हो जाएगा plane angle equal to r upon radius ठीक अब यह हो जाएगा radian में अब यह one radian इसकी unit क्या होगी plane angle की r upon radius यह तो measure करने का तरीका है theta equal to l upon r ठीक और इतना क्या हो जाएगा radian क्यों तो इसकी unit जो है degree नहीं है angle unit si, si unit है radian अब one radian plane angle को में define करना है तो one radian के लिए क्या हो जाएगा अगर हमाली length of arc one हो जाए यान कि ठीक अगर length of arc one हो जाए और radius जो हो जाएगी इसकी यह भी one हो जाए तो हमारा plane angle कितना हो जाएगा one radian हो जाएगा अगर हम l को भी one करने यान कि length of arc is one and यह जो हो जाएगा हमारा r यहां पर आप इसको समझेंगे इसके डेफिनिशन लिख करके मैं आपके लिए सो कर रहा हूं तो यहां पर मैंने प्लेइन अंगल की डेफिनिशन आपके लिखी वही है देखिए वन रेडियन प्लेइन प्लेइन अंगल प्लेइन प्ली ऑंगल किया है आर्क रेडियस मैंने कहा कि कोई सर्कुलर हो और रेंध कितनी हो आलरक राट किया हो तो प्लेइन अंगलकर प्लेइन और झाल किया है रजांट क्या है Independence तो ये ठीटा को 1 r r मनाना नहीं तो मैं कहिए कह सकता हूं कि यह और य। यह दोनों को कहे दिए 1-1 यह दोनों 2, 2 हो जाए लेंध भी 2 हो जाए। अभी सबस्क्राइज हूं हो आफ तसी इस के बनेगा जब लेंथ आप दा आर्क किसके बरावर हो जाएंगी रेडियस आप दा आर्क फॉर्द सब्सक्राइब तो डेफनेशन देखिया जाएंगा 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 तो डेफिया तो आप इसको इसको स्क्रेंट निजिए और इसको नोट कीजिए फिर हम देखेंगे आप इसके बाद से नेक्स्ट हम डिसकस करेंगे आप इसके प्रिवेस लेक्षर में आपको समझा था तो सॉलिड एंगल क्या है देखे यह एंगल है यह कम है अंगल प्लेन में था टूडी में अंगल था प्लेन अंगल जब अप्लेन से अंगल को आप कैसे समझेंगे मारी पास है स्व मान अंगल स्व बास इस डिशा करें लो मा इसक तुर्स पार्ट अप मानी इसके कुछ पाड़ है तुप और आफको डैली तुर्प से स्फर होगा यह त्प्भेरिक्ल सर्फेस का इसका कुछ सर्फेस एरिया कुछ सर्फेस एरिया इसके center पर देखिए अब इसका surface area में कुछ ऐसे सर्फेस area होगा तो इसका surface area इसके center पर जो angle subtle करेगा और इसकी radius अगर आर हो तो इसको हम solid angle ने यहनिका Solid Angle क्या है एंगल subtended by सब्सक्राइब करते हैं और यह होता है हमारा तरीका होता है हमारा सॉलिड एंगल के लिए एक हैं तो तो सॉलिड एंगल हो जाएगा हमाणा पर दीओ मेगा से इसको करते हैं और यह होता है हमारा डीए यानि कि सर्फेस एरिया डिवाइड वाception का स्कॉय यह तो क्या हो जाएगा हमारा सॉलिड एंगल हो गया ठीक है अब कैसे डिफाइन कर सकते हैं इस सॉलिड एंगल को देखिए इसको उन्टेंगे सर्फेस एरिया की दोरा डिवाइड किया गया आर स्कॉयर देखिए आर अगर रेडियस ओप इस इस्परिकल सर्फेस है हमारी ठीक है तो आर स्कॉयर जेए यानि कि इसको हम क्या इस एरिया ऑफ स्कॉयर कह सकते हैं धेखिए अगर कोई स्कॉयर अगर हम किई स्कॉयर रेम करें जिसके क्या हो रेडियस आर्ड हो सको हो जाएक और स्कॉयर लोगा हो जागा है। तो हम स्क ऐसे भी कह सकते हैं कि the solid angle is the ratio किसका है सरस्फेस is the angle या जुआ है solid angle is the angle सबस्टेंड इड़ इसको है एरिया ओफ साइड आर समझके इसको हम एरिया ओफ स्कॉायर वी जिसकी साइड क्या हो आर हो इसके स्वेरिकल सर्फिस के रेडियस के बड़ाबर अब देखें इसके रिडियर होगी हो इसके बड़ाबर इसके साइडर्द यूड होगी वा समें एक रिया अंगर को समय साइड करूअं तो कि रिखायन वे यूड नि na सब्सक्राइब बनारें अगर यह सर्फेस एरिया और यह आर इसक्वायर यह जिसको हम नहीं पर या इसको कहें अगर दोनों बराबर हो जाएंगे को क् संव fund बनेगा वख सोटेट अगम के जो इसकें सåलिद हो जाएगा ऑन गया उनित हो जाए ठीक या हो जाएगा center of the spherical surface curve by the surface area of the sphere which is equal to the area of which is equal to the area of a square of side r कि तो r square r का square है ठीक इसको क्या कह सकते है side r अगर किसी square की side r हो तो उसका square कितना हो जाएगा sorry उसका square लेकि दो चीजे आ रही है आप एक तो यह वाला square रहा है इसके लिए square चल तो यह जो area हो जागा इस square का वो क्या हो जाएगा आर हम क्या मैं क्या कहना जा रहा हूं कि जब यह जो area होगा वो किसके वराबर हो जाए या तो आर इसक्वायर कि या एरिया डीय हो जाए एक कोई स्क्वायर के एरिया के बराबर जिस स्क्वायर की रेडियस कितनी हो आर वो तो हम कहते हैंगे जो एंगर यहां पर बनेगा उस एंगर को हम कहिंगे वन इस्टे डीयन लोड एंगर यानि कि आप इसको समझेये तब तो यहां पर इस्टे डीयन स्वायर के आपको एक्स्प्लेन किया उसको मैं यहां पर लिग दिया है नोट्स फॉम मैं देखे क्या है 1 इस्टे Radian is the solid angle, solid angle हुगा 1 इस्टे Radian, देखो कब बनेगा 1 जब DA और R square बराबन हो जाएंगा तो 1 Radian is the solid angle subtended at the center of a sphere by a surface of the sphere, यानि की surface of the sphere equal in area, जिसका area equal हुगा to that of a square, to that of a square having each side equal to the radius of the sphere, यानि की जो जनल होता है, surface area radius square, तो हम इसको area of a square भी कह सकते हैं लेकिन उस square की radius कितनी होनी चाहिए, इस sphere के उस square की side sorry, square की side कितनी होनी चाहिए, इस sphere के radius के बराबर, यानि की solid angle DA होने का equal to DA upon R square होता है, for 1 इस्टे Radian, solid angle 1 इस्टे Radian के लिए DA और R square को क्या होना पड़ेगा, बराबर होने पड़ेगा, कहीं पर आपको solid angle के लिए books में, हम omega, यह capital omega जिसको class 10th में, ohm, resistance के लिए यूज़ करते थे, इसको भी solid angle के लिए इसको नोट कीजिए, इस इसको नोट कीजिए, इस इसको लेकर फिया, वीडियो को पॉस करके, इसके बाद हम देखेंगे, जो हमारे चेक्टर में, लेएं उनिट्स हैं, मिजर्मेंट में, हमारी कुछ, प्रिफिक्स के इसाब से कुछ, पावर सो होती है, 10 की जैसे 10 की पा दिए 10 की पावर माइनस 3, 10 की पाषर, 10 की पावर मायनस 6, यहनिक 10 की पावर मायनस 6, 10 की बावर मायनस 6, µ, तो उसको थोड़ा सा हम यहाँ पर मैं टेवल में बनाओंगा, इसको नोट करेंगे, वो भी हमारे लिए डिए बहूत ज़ुली, एब इसको नोट कीजिएगा, पर ओके तो अब इसके बाद से मैंने यहां पर आपने नोट का लिए होगा अब हम बात करेंगे प्रिफिक्सेस पॉर पावर और पावर ऑफ 10 यांकि 10 की पावर अगर माइनस 1, —2, —3, प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3 तो उसको क्या कहेंगे ? general जो अगरलिया आगadata बहुत काम आएगा . तो अगर 10 की पावर —1 को देखीर . अगर —1 होगा ? तो ... प्रिफिक्स हमारा होता है deci जैसे decimeter आपने सुना होगा अब हें ? ऐसके आपको जनरली dec सिन्मल होगा ? D अगर decimeter तो पीछे से एम लग जा लिए और दूसरी बात कर अगर हम कहें 10 की पावर माइनस टू तो इसके लिए आपको पता है prefix होता है centi अगर length हो तो centi meter generally हम length को देखते हैं इसमें तो इसका symbol होता है centi के लिए c मीटर देखें इसका symbol सेंटी का सी होता है centi meter अब मीटर की विए क्यों होती है एम लिखते हैं तो सेंटी मीटर को cm लिखते हैं तो जनल यह आपका डी और सी ही होगा centi के लिए देखे 10 की बावर माइनस 3 ये भी आपको पता है इसके लिए प्रिफिक्स होता है मिली और मिली के लिए क्यों एम होता है अब देखी इसका मैं आपको जाम देखा है मिलीमीटर तो मिलीमीटर को हम लिखते हैं वाण 1मीटर कें तो 1MM ठीक है ऐसे ही अगर हम कहाएं one milliampere मिली के लिए खाली M यूज करेंगे Anopy eta i3e आपने देखे पीछे मीनी के लिए कि होगा ठीक one milli कूलंं ठीक टो one m gent ठीक हो गया, वन मिली कूलम हो गया, ऐसे ही अगर हमारे पास से बहुत सारी ऐसी कॉणिटी होगी, तो जब मिली के लिए के बाद म होगा, पीछे जो भी हम करेंट करें तो MP, अगर रेंद करें तो मेंटर और चार्ज कह रहे हैं, तो C हमने लगा दिया, ठीक, ऐसी next हमारे पा माइक्रो के लिए म्यू, मीटर के लिए M लगाएंगे, अगर 1 माइक्रो कूलम कहेंगे, तो माइक्रो के लिए म्यू और चार्ज के लिए क्या लगाएंगे, कुछ C लगाएंगे, ठीक, तो ऐसे ही 10 की पावर माइनस 9, तो इसके लिए जो हो जाएगा, हमारे क्या हो जाए तो 10 की पावर माइनस 10 इसको हम कहेंगे Angostorm और यह होता है A, इसके उपर हम ऐसे 0 लगाता है, यह Angostorm का सिम्बल है, then, next है 10 की पावर माइनस 12 अगर हो, तो हम इसको कहते हैं P को, यह सिम्बल दिसम होगा P को, और इसका, प्रिफिक्स है P को, सिम्बल है P, तो 1 P को मीटर, 1 P, तब M लगाएंगे, P को कूलों, 1 P, फिर C लगाएंगे, ठीक है, ऐसे next आता है 10 की पावर माइनस 15, तो इसको हम बोलते हैं Pemto, यह हम इसको फर्मी भी रहते हैं, और फर्मी, इसके लिए जो सिम्बल हो जाएगा, हमारा F हो जाएगा, फर्मी मीटर आएगा, तो F, M लगा देंगे, एक और आपने लास नोट करने हैं, 10 की पावर माइनस 18, 15, add 2 हो जाएगा, इसका सिम्बल हो जाएगा, ठीक है, तो यह तो थे हमारे, ऐसी माइनस 24 आगे भी हैं, उनके हमें बहुत ज़्यादा ज़र्वत नहीं है, जनरली जो हमारे 10 के बार माइनस 15 तक हमें ज़र्वत पढ़ दिये, इन सिम्बल्स को याद रखने की, तो इनको आप प्रिफिक्स पावर अप 10 आप इनको नोट कीजिएगा, ठीक, दैन उसके बाद से मैं इसको रख करके आपके लिए सोग हम यहाँ पर देखेंगे, प्र यह तो माइनस में हमने पावर देखी, फिर हम देखेंगे पावर प्लस में, ओके तो आप इसको नोट कीजिएगा यहां तक, तो आप यहाँ पर मैंने आपके लिए अबस रोकिया है, प्रिफिक्स पावर अप 10 उसी में आगे, आप हमने 10 की पावर को प्लस में लिया है, तो अगर 10 कि पार प्लस 1 हो तो हम उसको DK गहेंगे सिम्बल हो जाएगा DA 10 कि पावर 2 हो तो हेक्टो हो जाएगा सिम्बल हो जाएगाऊ 10 कि पावर 3, University किलो, किलो किलो क 1 किलो wahrbt थो और किलो kilos Cross जाएगाःई टो किलो जाएगाःतव है तो के डबलो !! तो ऐसे स्पधिर के लिए के होगा हिए अगर मगें माइक्रोव मीटर तो यह ओऊद सिर्ट और मेट्र लίο मेगा नीमेटर में स्मॉल भी मिंटर में मुलि मीटर में स्मॉल आपकę घिंटर नीकिन6 2020 में 2021 गोदेंग तो यह सुआ है तो इस बाद को आपको डिमिटरL facility नीज है जब लिखा हो थोगा 10 कि यह वहता है सिंबल जी 10 के बाद 12 टेरा सिंबल टी 15 पर पेटा पी 18 को हम एकसा कहेंगे ई से सिंबल हो जाएगा फिर 21 जीटा जै एं 24 को योटा वाइड हो जाएगा ठीक है तो आपको इन में से में में ये इसकी नॉलेज होनी चाहिए ठीक है कि यहां पर देखिए नियु फार निजरिंगored the critical units विआपकर लिखी हुए जिसकी विसकी आमें अरे चाहिए मांस ृवश एरिया मांस के लिए यह जो 1 पॉंड होता है लेकैने सिंघत鐂 हूं करते हैं सब्सक्राइब इसको आप देखेगा 1 CSR जो हमारे एस चंद्रसेखर जो इंडियन फिजिस्ट हुए है उनके नेम पर यह उन्हें जो हमारा दिया चंद्रसेखर लिमिट यह होता है 1 CSR जो हम लेते हैं उसका क्या हो जाएगा 1.4 ताइम सब्सक्राइब इसको नोट कीजिए और यह तो आपको पता है ऐसी आपको घ्राम मिलीग्राम माइक्रोग्रम यह जो भी नेनो घ्राम यह जो सबस्क्राइब ने ने पहले बता दें यह कुछ और टरंस थे इसमीं एक और टम में हाँ पर लिखे रहा हूँ इसी में आप क्या लिखेंगे जिसको आप जानते हैं पहले से one atomic mass unit उसको आप में क्लास 9th में chemistry में पढ़ा होगा तो one amu भी हम इसको कहते हैं यह क्या होता है वन वाइट्वल और मास और कार्बन क्या लिखेंगे और यह होता है मारा 1.66 और माइनस 27 kg के बराबर यह इस पॉलिष्ट होगी ठीक यहां माय यह बहुत छोटी उनिट है मास के लिए ऐसे ही यहां आप इसको भी नोट कर दीजिएगा प्रेक्टिकल उनिट्वर मास यह आपको पता होनी चाहिए प्रेक्टिकल यूनिट्स पॉर मीजरिंग एरिया ए गज में करते हैं बहुत सारी चीज़ा है तो जो में स्कॉर्ड फिट हम कहिए एरिया के लिए गज में सॉरी यहां पर देखिए यह जो है हमारा अब एरिया के लिए और भी मैंने कुछ लिखे हुए जैसे वन बर्न जनली हम यूज करते हैं तो यह होता है 10 की पावर माइन 28 मीटर स्कॉरर के ब्रावर माइनस 28 ओके और वन एकर यह आपने सुना होगा वन एकर कितना होता है यह होता है 4047 4047 मीटर स्कॉरर एरिया को हम वन एकर करते हैं ठीक है नोट कीजिएगा यह प्रैक्टिकल लाइफ में भी बहुत काम आएंगे वन हेक्टेयर होता है 10 to the power 4 मी कि 10,000 मीटर स्कॉर तो यह जो है हमाई क्यूताम यूनिट एंड मीजर मेंट वाला चक्टर पढ़ रहे हैं तो हमाई इनको भी जाना जरूरी है तो आज के इस लेक्चर में हमने पड़ा वन रेडियन प्लेइन एंगल एंड वन रेडियन एंगल यह वन इस्टे रेडियन एंगल यह चीज़ें हमने देखी फिर हमने प्रिफिक्स फॉर पावर्स ऑप 10 एंड सम यह इंपोटेंट पॉइंट्स नोट की तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आता तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और चैनल को सब्सकार भी कीजिएगा थैंक यू थैंक यू